Fifa World Cup 2022 सीजन में दूसरा बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। Germany और Japan के बीच रोमांचक मुकाबला खेला गया। मैच में Japan ने Germany को 2-1 से करारी शिकस्त देते हुए धमाकेदार जीत दर्ज की। आपको बता दें कि Germany ने चार बार वर्ल्ड कप खिताब जीता है। मैच का पहला हाफ Germany ने अपने नाम किया। उसने पहले हाफ में एक शून्य की बढ़त बनाई थी, जबकि दूसरे हाफ में Japan ने दमदार खेल दिखाया और दो गोल दागते हुए दो एक से मैच अपने नाम कर लिया। इस बीच स्पेन ने कोस्टारिका के खिलाफ ऐतिहासिक जीत हासिल की। उसने Group E में अपने पहले मैच में कोस्टारिका को सात शून्य से हरा दिया। स्पेन की टीम Group E में अपना दूसरा मुकाबला 28 नवंबर को Germany के खिलाफ खेलेगी। वहीं Germany को एक शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। टीम ने Japan के खिलाफ किक ऑफ से पहले एक जोरदार बयान दिया। वन लव आर्म बैंड के विरोध में जर्मन खिलाड़ियों ने अपनी टीम फोटो के दौरान अपने हाथों से अपना मुंह ढक लिया। एलजीबीटीक्यू समुदाय का समर्थन करने वाले वन लव आर्म बैंड पहनने के विकल्प से इनकार किए जाने के बाद चार बार के चैंपियन ने कहा कि उन्हें आर्म बैंड की अनुमति नहीं देना उनकी आवाज से वंचित करने के बराबर है। आपको बता दें कि Qatar में समलैंगिकता को कानूनी मान्यता नहीं है। ये बैंड सभी तरह की समानता का समर्थन करता है और ऐसी कार्रवाई ने इस मुद्दे पर फीफा के रुख पर सवाल खड़े कर दिए हैं।